नमस्कार दोस्तो ग्याजस.शिक्षा वेबसाइट की यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है अमर दोस्तो इस प्रेजेंटेशन में मैं यहां डिसकस करूँगा बिष्ट डीप फ्रायर अंडर 3000 रूपीज 3000 रूपीज से कम कीमत में एक बढ़ियाँ डीप फ्रायर जो एलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं दोस्तो यहां आप जानेंगे अमेरिकन मैक्रोनिक और इनलसा जैसे बढ़ियाँ प्रांड के बिष्ट डीप फ्रायर जो प्लब है 3000 रूपीज से कम कीमत में भारतिय बजार में है दोस्तो इन दोनों बढ़ियाँ डीप फ्रायर के बारें विस्तार से जानने के लिए आए ग्याजर स्टॉट से खचापर इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्किप्शन में मिल जाएगा आपको वहां आपको इन दोनों बढ़ियां डीप फ्रायर का पूरा रिब्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमात, वायरेंटी, साथ ही खरीदने का लिंक पूरी जानकारी मिल जाएगी तो दोस्तों आएए जानते हैं 3,000 रुपे से कम कीमत में दो बढ़ियां डीप फ्रायर के खास टेक्निकल फीचर्ज, सुरुवात करेंगे अमेरिकन मैक्रोनिक डीप फ्रायर से, जिसकी अभीकी कीमत है भारते बजार में 2,990 रुपीज, 3,000 रुपे से कम कीमत में यहाँ ब फीचर्ज बहुत अच्छे हैं यह एक स्मार्ट कीचेन अप्लाइंस है तो आए जानते हैं इसके खास टेक्निकल फीचर्ज, इसमें दिये गए ओयल टेंक की केपिसिटी है 3 लीटर और इसकी पावर केपिसिटी है 2,000 वाट, दिये गए ओयल टेंक में नॉनिस्टिक कोटि और इस ओयल टेंक को आप डिस्वासर में भी दो सकते हैं जैसा कि मैंने कहा था कि यहाँ एक स्मार्ट डिफ फ्रायर है इसमें दिये गए हैं दो कंट्रोल नौग टाइम और टेंप्रेचर को सेट करने के लिए और आप इसमें टाइमर भी सेट कर सकते हैं तो एक बाद बाहर निकाल लेजी और इसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए इतना आसान है छोफायव बनाना इस अमर्कन माइक्रोनिक लिफ फ्रायर में इसका बिल्ड क्यालिटी सांधार है था बहुत पसंद आया इसका बिल्ड क्वालिटी और उसके ज्यादर पसंद आया इसका डिजाइन इस डिप फ्रायर के डिजाइन को देख करके कोई नहीं कहा सकता इसकी कीमत है सिर्फ 3,000 रूपीज बहुत ही modern और innovative दिखता है या डिप फ्रायर विकेंड में अगर आप अपने दोस्तों के साथ पार्टी करना चाहते हैं लौन में बैट करके चिटचाट करना चाहते हैं और वहीं पे कुछ कुछ कुगिंग करना चाहते हैं उसके लिए या स्मार्ट डिप फ्रायर बिल्कुल उप्यूगत है इस डिप फ्रायर को आप कही बनाने के जरूरत नहीं है, सबके साथ चिटचाट करते हुए इसमें फ्राय बनाईए और टाइमर फंक्शन के कारण आपको ज्यादा ध्यान भी रखने के जरूरत नहीं है, तो काफी पोर्टेवल और इजली मूवेवल है, कहीं पी भी आप इस स्मार्ट डीप फ्रायर को से सन के अनुसार, मैनिफेक्टरिंग डिफ्रेक्ट के लिए 12 मैनी के वारेंटी मिलेगी, अगर यह डीप फ्रायर काम करना भंद कर दिया 12 मैनी के अंदर, कम्पनी अपने खर्चे पर आपके घर से यूनिट को पिक अप करवाएगी, उसको रिपेर करेगी, अगर रिपेर न तो दोस्तों, अमेरकर मैक्रोनिक डिफ्रायर में कम से कम एक लिटर तेल का आपको इस्तिमाल करना है, उससे कम तेल का इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं, कमपनी का नुसार, तो कम से कम एक लिटर तेल डालना है, और अधिकतम 2 लिटर तक तेल आप इसमें डाल सकते हैं, और इस इसको इस्तमाल करना काफी आसान है इस Deep Fryer के साथ आपको मिलेंगे instruction manual उसमें बहुत ही अच्छी तरह से बताया गया है कि कैसे इसको इस्तमाल करना है तो दोस्तो अमिर्कन माइक्रोनिक Deep Fryer के खास टेकनिकल फीचर और उसके बारे हम समझने के बाद अब आए देखते हैं दूसरा बढ़ियाँ Deep Fryer थीन हजार रुपया से कम कीमत में जो की है इनलसा ब्रांड का इनलसा प्रोफेशनल 2 Deep Fryer जिसके अभी की कीमत है भारतिय बजार में 2,790 रुपीज तीन हजार रुपया से कम कीमत में यह भी वन आप दी बेस्ट रेटेड डीफ रायर है इंडियान मार्केट में अब आए जानते हैं इसके खास टेक्निकल फीचर इसमें दियेगे ओयल टेंक की केपेसिटी है 3.2 लीटर और जिसमें आप अधिक्तम डाल सकते हो 2 लीटर तेल और इसका पावर केपेसिटी है 1700 वाट इसमें दियेगे ओयल टेंक और हीटिंग रॉड को आप अलग कर सकते ह इसको क्लीन करने के लिए वास करने के लिए अमेरिकन मैक्रोनिक डिप फ्रायर में आपको मिलते हैं दो कंट्रोल ना हो एक टाइम के लिए उसरा टेंप्रेचर के लिए जबकि इनलसा ब्रांट के इस डिप फ्रायर में आपको मिलते हैं सिर्फ एक कंट्रोल ना हो इस जैसे कंपनी बताती है 1.500 degree आपको सेट करना है सीफूड के लिए 170 degree आपको सेट करना है फिस और मीट के लिए वही 190 degree आपको सेट करना है आलू, गोबी और इस तरह के चीजों को फ्राइ करने के लिए तो जो जो ही आप इस deep fryer का इस्तमाल करेंगे आपको समझ में आते जाएगा कि किस item के लिए cat सही temperature होगा वो सही temperature आपको set कर देना है जब तेल का तापमान तेल का temperature उस level तक पहुँचेगा जहां आपने उस temperature को set किया है उसके बाद automatically power cut हो जाता है जैसे कि आपको iron box में होता है auto power cut ओवर हीटिंग से बचाने के लिए जो ही auto power cut होगा इस deep fryer के सामने control panel पे एक light indicator दिया गया है जो कि जल जाता है और यह indicate करता है कि तेल अब गर्म हो चुका है और fry करने के लिए तयार है यहाँ deep fryer कुछ उसी तरह से काम करता है जैसे एक तेल भरी हुए कड़ा ही ग्यास सुलह पे करती है तेल अगर जो रोस से ज्यादा गर्म हो गया तो आप उस ग्यास को कम कर देते हैं कि तेल का तापमन सही बना रहे है और उसमें सही धंग से fry किया जा सके तो यह काम इस deep fr fryer में automatically होता है उसके लिए system built-in है इसका build quality अच्छा है साथ ही इसका design user friendly है इसको इस्तमाल करना जैदे आसान है compared to American Micronik deep fryer जिसकी चर्चा में ने अभी की थी इस deep fryer के 4 foot में anti-sleep rubber fit दिये गये हैं ताकि यहाँ stable बना रहे इस्तमाल के दौरान और साथ ही इसमें cable box भी दिये गये हैं जिसमें आप power cord को लपेट करके सुरक्षित धंग से रख सकते हैं और इनलसा ब्रांड देती है 24 मेहने की warranty अमेरिकन माक्रोनिक ब्रांड दे रही है सिर्फ 12 मेहने की warranty लेकिन वहां आपके घर से यूनिट को भीक अप करेगी अपने खर्चे पर ठीक करके या फिर नया यूनिट आपके घर पहुँचाएगी अपने खर्चे पर लेकिन इनल देती है 24 मेहने की warranty तो अब आप खुद ही ताय कर लीजिए कि इन दोनों कंपणियों को द्वारा ओफर किये के warranty टर्न में कौन सा जैदा बढ़िया है कौन सा जैदा उप्युक्त है आपके लिए तो दोस्तों इनलसा ब्रांड का या डीफ्रायर स्मार्ट फ्रायर नहीं है इसमें आपको टायामर के फंक्सन नहीं मिलते हैं इसमें फ्राय करने के लिए कम से कम आपको डीटर लीटर तेल का इस्तामाल करना है तो एक बार में यह इतना फ्राय जरूर बना सकता है जो कि 3-5 लोगों के लिए उप्यूक्त होगा American Micronique Deep Fryer को इस्तेमाल करना थोड़ा सा मुस्किल है उसके User Manual को पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है तो कि उसमें Smart Functions दिये गए हैं इसमें Smart Features नहीं है येकिन इसका एक बढ़ियां Feature है कि आप इसमें तेल का Temperature सेट कर सकते हैं जो ही उस लेवल पे तेल का Temperature पहुंचेगा अपने आप पावर कट हो जाएगा तो इससे होगा ये कि तेल जैदा गर्म नहीं होगा और तेल की जो तापमान है उसका एक Consistency बना रहेगा और इसके कारणा आपको जो फ्राय होगा बहुत बढ़िया होगा उसलिए quality बहुत अच्छे होगी वो क्रिस्पी होगा और इसलिए काफी टेस्टी होगा तो दोस्तों इन दोनों Deep Fryer के इस्तमाल के बारा में कुछ जरूरी बाते आप जान लीजिए इस्तमाल किये होए तेल वो आप फिर से इस्तमाल कर सकते हैं कम से कम 4-5 बार तो जरूर आप इस्तमाल कर सकते हैं साथ ही एक हफ़ते तक इस्तमाल कर सकते हैं अगर डेली आप उसमें सिर्फ एक बार फ्राय बनाते हैं दोस्तों इन दोनों डीफ फ्रायर में आप बना सकते हैं फृरंच फ्राय, चिप्स, चिकेन फ्राय, फिस्प्राय, पकोडा, समोसा, भजी, बेशन बरी और इस तरह के अन सभी चीजें यानि कि ये दोनों deep fry all in one है सभी तरह के fry items को बना सकते हैं और इन दोनों deep fryers के लिए तीसरी जरूरी चीजे मैं यह कहना चाओंगा कि कभी भी इसमें एक fry न करें अइसा हो चुका है इसलिए मैं कह रहा हूं तो कभी भी एक fry न करें लेकिन बांकी की सभी चीजे आप इसमें बना सकते हैं तो दोस्तो 3000 रुपय से कम कीमत में दो बढ़ियां deep fryers आते हैं मुझे तो यह दोनों deep fryers बहुत पसंद आया इसके performance बहुत अच्छे लगे बहुत ही efficient और बहुत ही user friendly है यह दोनों deep fryers दोस्तों गर यह presentation पसंद आया इस video को like कीजिए इस पर comment कीजिए इसे आप अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए Thank you so much for your time कि ऊपने दोस्तों आप एंद आया वह बहुत है